आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही लाजवाब रेसिपी। यानी आज हम बनाने वाले हैं dahi fulki chat, जिसे आप dahi pakodi chat भी बोल सकते हो। एकदम सॉफ्ट, एकदम जूसी, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। तो मैं वर्षा भावसार rasoi ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं बहुत ही मज़ेदार dahi fulki chat. तो इसके लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में डाल देते हैं एक कप बेसन। अब कुछ बेसिक से हम इसमें मसाले डालेंगे, जैसे एक चम्मच में डाल रही हूँ नमक, एक चम्मच डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और एक चम्मच हम यहाँ पर डाल देंगे धनिया पाउडर। इसी के साथ यहाँ पर दो हरी मिर्च ली है, जिसे बिल्कुल बारीक काट लिया है, यह भी इसमें ऐड कर देते हैं। और थोड़ी सी डाल देंगे बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। अब इन सभी सूखी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसका पानी डाल के घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो पानी यहाँ पर आवश्यकता अनुसार डालें, एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाल दें क्योंकि बेसन जो है बहुत जल्दी से गीला होने लग जाता है। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और बिल्कुल लम्स फ्री इसका बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो इसमें जो पानी है बिल्कुल आवश्यकता अनुसार लगेगा, पानी का कोई भी मेजरमेंट नहीं है। बस पकौड़े के घोल के तरह ही हमें इसे बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए इसे बढ़िया से मैं मिक्स कर लेती हूँ और मिक्स करने के बाद हमें यहाँ पर इसे फेंटना होगा। तो इसे चलाते हुए हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए इसे बढ़िया से फेंट लेंगे ताकि एकदम से ये हल्का हो जाए और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो जब बेसन हल्का होगा तो जो हमारी पकौड़ियाँ हैं ना वो भी एकदम से गोल गोल और फूली फूली बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर देखिए इसे फेंटते हुए मुझे थोड़ा समय हो चुका है और जो इसका कलर है ये भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है, यानी बैटर जो है हमने बढ़िया से फेंट लिया है। तो यहाँ पर देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से मैंने रखी हुई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे one fourth teaspoon baking soda यानी मीठा सोडा या फिर खाने वाला सोडा भी आप इसे बोल सकते हो। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल डाल देते हैं, लगभग एक से दो छोटे चम्मच। और तेल डालकर भी हम इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से फेंटते हुए ही मिक्स कीजिए ताकि मीठा सोडा जो है बढ़िया से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर देखिए बैटर का कलर बढ़िया से लाइट हो चुका है और बैटर हमारा बढ़िया से फूल चुका है, यानी ये पकौड़ी बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए गैस चालू कर कर गैस पे मैं तेल को गर्म कर लेती हूँ। तेल हमें यहाँ पर मीडियम सा गर्म चाहिए। जब तेल गर्म हो जाए इसके बाद हम यहाँ पर इसकी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो पकौड़े की साइज़ यहाँ पर थोड़ी सी छोटी ही बनाएं, बहुत ज़्यादा इसे बड़ा नहीं करें क्योंकि जब ये फ्राई होगी ना तो अपनी साइज़ वैसे ही चेंज करेगी, यानी ये फूल कर थोड़ी बड़ी भी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं ना जैसे हम यहाँ पर पकौड़ियाँ डाल रहे हैं एकदम से फूलने लगी है और अपने आप ही ये साइड चेंज करने लगी है क्योंकि जो बैटर है ना बहुत ही हल्का है, यानी पकौड़ियाँ भी हमारी बहुत ही हल्की बनने वाली है। तो एक बार कढ़ाई में जितनी आसानी से आ जाए हम यहाँ पर डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने पकौड़ियों को डाल दिया है और एक बार डालने के बाद कुछ देर के लिए इसी तरह से रहने दें। जब एक तरफ से बढ़िया से फूल जाए इसके बाद हम इसकी साइड चेंज करते हुए दोनों तरफ से बढ़िया से इसे फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी रेसिपी है, फटाफट से बन जाती है, बहुत ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो आप इसे खाने की थाली के साथ साइड डिश की तरह भी इसे सर्व कर सकते हो। सभी को बहुत ही टेस्टी लगेगी ये।
तो गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा हुआ है और अलट पलट करते हुए दोनों तरफ़ से बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। लेकिन हमें इसका जो कलर है बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, यानी बहुत ज़्यादा इसे लाल कलर की नहीं करेंगे। जब गोल्डन सा इसका कलर आ जाए तब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसने थोड़ा सा कलर चेंज कर लिया है। बस कुछ देर के लिए हम यहाँ पर इसे और फ्राई करने वाले हैं। तो बस अब ये पकौड़ियाँ फ्राई होकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेते हैं। तो लग रही है ना बहुत फूली फूली और एकदम हल्की पकौड़ियाँ। तो जो बाकी पकौड़ियाँ हैं वो भी हम यहाँ पर इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है ताकि पकौड़ियाँ निकालते समय पकौड़िया का कलर चेंज ना हो जाए। तो अगर आप चाहें तो इस बैटर में बारीक कटी हुई प्याज का भी यूज़ कर सकते हो, अगर आपको इसमें प्याज का टेस्ट पसंद हो तो। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, पकौड़ियाँ तो हमने यहाँ पर फ्राई कर कर तैयार कर ली है। आप देख सकते हैं कितनी फुली फुली और कितनी बढ़िया पकौड़ियाँ बनी है, साथ ही कितनी स्पॉन्जी भी है। तो एक तोड़कर भी देख लेते हैं, अंदर से एकदम जालीदार पकौड़ियाँ हमारे यहाँ पर बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। अभी मैंने यहाँ पर दूसरा बाउल लिया है, इसके अंदर हम डाल देते हैं दही। तो दही हमें यहाँ पर इतनी चाहिए कि जो हमारी पकौड़ियाँ हैं ना, सारी दही में बढ़िया से डूब जाएँ। तो इसके लिए अगर आपके पास पतला दही हो तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। यानी इस समय हमें यहाँ पर गाढ़े दही की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस दही में हम पकौड़ियों को डिप करेंगे। तो अब क्या करते हैं, एक विस्कर से दही को बढ़िया से फेंट लेंगे ताकि दही अच्छे से चिकना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए दही को मैंने इस तरह से फेंट लिया है। तो अब हम यहाँ पर डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच नमक। थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ काली मिर्च का पाउडर, ये भी आधी छोटी चम्मच ही है। और थोड़ा सा हम डाल देते हैं काला नमक। तो अगर आपके पास यहाँ पर पुदीने का पाउडर हो तो वो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और एक चम्मच हम डाल देते हैं चीनी। तो चीनी डालने से आप ये बिल्कुल मत समझना कि ये पकौड़ियाँ बिल्कुल मीठी हो जाएगी, क्योंकि हमने दही लिया है ना, तो अगर थोड़ी सी चीनी डालेंगे तो इसका बैलेंस बना रहेगा। अब इन सभी चीज़ों को बढ़िया से फेंट लेते हैं ताकि चीनी जो है दही में अच्छे से घुल जाए। तो यहाँ पर देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने इसे कितना पतला रखा है। तो चलिए अब इस दही में डाल देते हैं हम ये पकौड़ियाँ। और सारी पकौड़ियाँ डालने के बाद एक बार चम्मच से हम इसे अच्छे से डुबा देते हैं दही में, ताकि जो हमारी पकौड़ी है बढ़िया सी जूसी से हो जाए। तो यहाँ पर देखिए इसे इस तरह से मैंने ऊपर नीचे कर कर अच्छे से दही में डिप कर दिया है। तो अब हम इसे कवर कर देते हैं और कवर कर कर हम इसे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे, ताकि जो दही है पकौड़े में बढ़िया से लग जाए और पकौड़े अंदर से बढ़िया से जूसी सी हो जाए। तो यहाँ पर देखिए इसे रखे हुए मुझे 15 से 20 मिनट का समय हो चुका है। आप देख सकते हैं ऊपर से एकदम से ड्राई सी लग रही है, यानी दही को इसने बढ़िया से सोख कर लिया है। और आप देख सकते हैं इसकी साइज़ भी थोड़ी बड़ी हो चुकी है, यानी फूल चुकी है। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। इसमें आपको रायते और dahi bade दोनों का टेस्ट आने वाला है।
तो चलिए अब हम इसे देख लेते हैं कैसे सर्व करेंगे। तो प्लेट के अंदर हम यहाँ पर डालेंगे गाढ़ा दही। तो इस समय हमें यहाँ पर दही थोड़ा गाढ़ा लेना है और दही में मैंने यहाँ पर थोड़ी सी चीनी, काला नमक, काली मिर्च का पाउडर पहले से ही ऐड करके रखा है और इसे बढ़िया से फेंट लिया है। और अब हम इसके ऊपर डाल देते हैं ये पकौड़ियाँ। तो जितनी आपको सर्व करना है उतनी पकौड़ी आप यहाँ पर डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर घर में कोई अचानक से गेस्ट आ जाए ना तो आप इस नाश्ते को फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हो। बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो अब हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा दही और जो गाढ़ा वाला दही है ना वही हम यहाँ पर डालेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब हम यहाँ पर डाल देते हैं थोड़े से मसाले, जैसे मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। इसके जगह आप यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो। और अब हम इसमें डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। तो जीरे को मैंने तवे पे थोड़ा सा सेक लिया है और सेकने के बाद हल्का सा इसे क्रश कर लिया है। तो ये भी इसके अंदर ऐड करेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया सा इसका टेस्ट आएगा। और अब हम यहाँ पर डाल देते हैं बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। और अब मैंने यहाँ पर तड़का पैन में तेल को गर्म कर लिया है। इसके अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा। तेल जब बढ़िया से गर्म हो जाए इसके बाद हम यहाँ पर आधी चम्मच जीरा डाल देते हैं। एक चौथाई चम्मच डाल देंगे हींग। हींग से भी बढ़िया से टेस्ट आएगा इसका। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर सूखी हुई लाल मिर्च ली है, ये तीन से चार लाल मिर्च हैं। तो चलाते हुए इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये जब सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो जाए इसके बाद इस तड़के को हम डाल देते हैं dahi fulki के अंदर। तो इस तरह से चम्मच से डालेंगे ताकि dahi fulki में जो तड़का है ना बढ़िया से लग जाए। तो इसके ऊपर आप तड़का ज़रूर से लगाएँ, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और अब हम यहाँ पर रख देते हैं थोड़े से बारीक कटे हुए टमाटर, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। और अगर आप यहाँ पर प्याज डालना चाहते हो तो प्याज भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। मैं यहाँ पर प्याज की रिंग रख रही हूँ। और अगर आप इसे dahi bade जैसे सर्व करना चाहते हो तो आप यहाँ पर इमली की चटनी और धनिया पुदीने की चटनी इसके ऊपर डाल दीजिए, तो बिल्कुल आपका इसका टेस्ट dahi bade जैसा हो जाएगा। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी।